आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है जैव उर्वरकों पर एक निबंध लिखो। तो यहाँ पे हमें बताना है जैव उर्वरक, जैव उर्वरक क्या है, आइए देखते हैं। जैव उर्वरक, तो दोस्तों भूमि की उर्वरता को बनाए रखने के लिए हम क्या करते हैं, जैव उर्वरक का इस्तेमाल। भूमि की उर्वरता यानी जो फसल प्रजनन की क्षमता है उसको बनाए रखने के लिए, उसको बनाए रखने के लिए हम क्या करते हैं, हम फसल उत्पादन और लगातार फसल उत्पादन, ठीक है, एक तो उसकी उर्वरता और एक लगातार उसी भूमि में लगातार क्या हो, फसल का उत्पादन होता रहे, उसके लिए हम उस भूमि में क्या करेंगे, उस भूमि में हम करेंगे कुछ विशिष्ट जीवाणुओं या फिर कुछ सूक्ष्म जीवों, इनमें हम कवक भी ले सकते हैं, नील हरित शैवाल को भी ले सकते हैं। इन सभी का प्रयोग जब हम करते हैं तो इन्हें, इन जीवाणुओं और सूक्ष्म जीवों को जैव उर्वरक कहते हैं, ठीक है। अब ये जो हमारे सूक्ष्म जीव रहते हैं, ठीक है, ये फसल के लिए हितैषी होते हैं, यानी फसल के लिए लाभदायक रहते हैं, ठीक है, फसल के हितैषी होते हैं यानी फसल के लिए फायदेमंद होते हैं, ठीक है। और ये जो है हमारे जैव उर्वरक, ये जीवाणु खाद के नाम से भी जाने जाते हैं। किस नाम से? जीवाणु खाद के नाम से भी जाने जाते हैं। तो दोस्तों हमारा जो जैव उर्वरक है, ठीक है, ये हमने देखा कि ये क्या होते हैं, ये सूक्ष्म जीव होते हैं। तो हम एक उदाहरण लेते हैं, जैसे कि हमारा जो जीवाणु है राइजोबियम। राइजोबियम प्राकृतिक रूप से क्या करता है, प्राकृतिक रूप से पौधों की जड़ में नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्या करता है, यहाँ पर इसे ठीक से लिख लेते हैं, ठीक है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। तो दोस्तों नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है तो इसके द्वारा क्या होता है, इसके द्वारा हमारी जो फसल होती है उसमें नाइट्रोजन की आपूर्ति होती है और फसल की उपज जो है वो ज़्यादा होती है, ठीक है। तो एक तरीके से हमारा राइजोबियम प्राकृतिक जैव उर्वरक होता है, ठीक है, ये होता है जैव उर्वरक। आशा करता है आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।